फिल्म की शुरुआत एक अद्भुत दृश्य से होती है जहां माइकल जैसे किसी अलग ही ग्रह पर नजर आता है और फिर सीन कट होकर क्रिस्टीन की तरफ मुड़ जाती है जो पिछले कई महीनों से कैसीनो के क्रैप्स टेबल पर एज शूटर का काम कर रहा है। पर हमें धीरे धीरे पता चलता है कि वो अपनी नजर कसीनो के सारे गार्ड्स और कैमरा पर बनाए रखा है, क्योंकि जब वो अपने कमरे में लौटता है तब हमें पता चलता है कि वो भेस बदलने का बादशाह फेक क्रिस्टियन की आइडेंटिटी में माइकल एक जालसाज है जो शूटर के भेस में कसीनो के कमजोर हिस्से को स्टडी कर रहा है, जिसका इस्तेमाल करके वो अगले दिन एक नए बेस में सारे बेट्स जीतने लगता है, क्योंकि उसने शूटर का काम करते दौरान ओरिजिनल डाइस को मैग्नेटिक कंट्रोल डाइस से बदल दिया, जिससे वो जैसे चाहे उस नंबर पर रोल कर सकता है। वहां से जीते पैसे लेकर वो अब अपने असली रूप में बदलकर सीधे वीआईपी फ्लोर की तरफ जाता है जहां लाखों के बेट्स लगाए जाते हैं। अब सिंस वो कसीनो की कमजोरी को अच्छे से जानता है, वो पहले तो लिफ्ट को रिग कर देता है, जहां कुछ देर बाद कसीनो का वही स्टाफ कार्ड्स और चिप लेकर आता है जो उसी वीआईपी टेबल पर खेली जाएगी। माइकल अब मौका देकर लिफ्ट को ऐप के जरिए जैम कर देता है, जिससे लिफ्ट की पावर चली जाती है। पर उस कैद से आजाद होने के बाद जब उसी टेबल पर खेल शुरू होता है, वो अपने स्पेशल ग्लासेस के जरिए सबके पत्ते देख पाता है और अब क्लियर होता है कि लिफ्ट में डार्क आउट के दौरान उसने उन कार्ड्स को नियॉन कार्ड से बदल दिया और वो चालाकी से पहले तो कुछ गेम्स हारता है ताकि किसी को उस पर शक ना हो, और फिर बड़ी बेट्स लगाने पर अपना जालसाजी का हुनर दिखाने लगता है। पर आज शायद सुबह उठते ही उसने किसी मनहूस का चेहरा देख लिया, क्योंकि इस बार एक नया प्लेयर नेम्ड एलेक्स भी टेबल ज्वाइन करता है और देखते ही देखते सारे अपने पूरे पैसे लगा देते हैं। पर उल्टा माइकल के लिए ये एक अच्छी खबर है क्योंकि उसके पास विनिंग कार्ड होती है। पर जब वो अपने पत्ते बिछाता है तो उसके कार्ड एकदम से बदले हुए होते हैं और एलेक्स ये राउंड जीत जाता है। माइकल को तुरंत समझ आता है कि एलेक्स ने किसी तरह सुपर नेचुरली उसके कार्ड्स को बदल दिए। वो तुरंत एलेक्स को दबोचकर उसके सारे पैसों की मांग करने लगता है, पर गार्ड्स उसे ही धर लेते हैं और एलेक्स बचकर निकल जाता है। ऊपर से कसीनो के मालिक विक्टर को उसके जालसाजी के बारे में पता चल जाता है, जिसके कारण उसे लाखों का नुकसान हुआ, इसलिए वो उसे एक हफ्ते का समय देता है उसके पैसे लौटाने के लिए। और अब माइकल का पैसे लौटाने का काउंटडाउन शुरू हो जाता है। माइकल अब तुरंत अपने दोस्त लियोन से मिलता है जो एक छोटा कसीनो भी चलाता है। वो लियोन को एलेक्स की सुपरनैचुरल शक्ति और विक्टर के अल्टीमेटम के बारे में शेयर करता है, जिस पर लियोन हैरान हो जाता है क्योंकि वो एक शॉकिंग खुलासा करता है कि ये दरअसल साइकिक शक्ति है जो कुछ लोगों को बचपन में ही मिली है। लियोन माइकल को एक लेजेंडरी किताब दिखाता है जिसमें इंसान के भीतर बसे सबकॉन्शियसनेस के अल्टरनेट यूनिवर्स के बारे में लिखा होता है, जहां हर इंसान प्रवेश कर सकता है और वहां हर असाधारण ट्रिक्स को अंजाम दे सकता है जो एक आम इंसान रियलिटी के वर्ल्ड में नहीं कर सकता।
पर उसमें एक बार प्रवेश करने के बाद सिर्फ एक स्पेशल कंपास के जरिए वहां से निकला जा सकता है। और एलेक्स ने दरअसल उसी शक्ति की मदद से उसके माइंड को ट्रिक किया था, जिसके कारण उसे कोई और ही पत्ते नजर आ रहे थे। पर माइकल को उसके बातों पर यकीन नहीं होता और फिर सीन उसी एलेक्स और गॉर्डन की तरफ मुड़ जाती है। एलेक्स गॉर्डन को वो ही जीते पैसे देता है और यहाँ हमें पता चलता है कि गॉर्डन दरअसल माइकल के पिता हैं, जिनके कहने पर ही एलेक्स ने माइकल को मुसीबत में डाला। पर क्यों, हमें आगे रिवील होगा। गॉर्डन उसे कोई मूल्यवान डिस्क भी दिखाता है जो दरअसल वही कंपास होता है, जिसे देखकर एलेक्स एकदम हैरान हो जाता है। गॉर्डन एलेक्स से उसकी वही साइकिक शक्ति सिखाने की विनती करता है, पर एलेक्स तैयार नहीं होता। अब सिर्फ 6 दिन बचे होते हैं। माइकल को लियोन की उसी किताब से कुछ ऐसे लोगों के बारे में पता चलता है जिनके पास अलग अलग अद्भुत शक्ति है, जिससे माइकल के दिमाग में एक शातिर प्लान चमकता है। इसलिए वो एक एक करके उन सभी से मिलने लगता है। एरिक की खासियत ये होती है कि वो किसी भी चीज की अदला बदली कर सकता है। टॉनी जो एक मिडिल क्लास टैक्सी ड्राइवर होता है, वो किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को कंट्रोल कर सकता है। केविन जिसकी दिमागी हालत अच्छी नहीं होती, वो किसी के भी मस्तिष्क में जाकर किसी के भी सोच को बदल सकता है। माइकल उसे मेंटल असाइलम से निकालने का लालच देकर अपनी टीम ज्वाइन करने के लिए मना लेता है। इसलिए फिर एरिक सभी मरीजों को हॉस्पिटल स्टाफ के विरुद्ध भड़काकर डिस्ट्रैक्शन की मदद से केविन को वहां से छुड़ा ले जाता है। आप टीम को एक साथ करने पर माइकल सभी से कसीनो को लूटने का प्लान के बारे में समझाता है। इसके लिए वो पहले एरिक को परखता है डाइस को 7 नंबर पर रोल करने के लिए। एरिक डाइस को रोल करता है और अब वो सबकॉन्शियस की दुनिया में प्रवेश कर जाता है और डाइस के रोल को कुछ इस तरह से बदल देता है कि डाइस एग्जैक्ट वही नंबर रियलिटी वर्ल्ड में भी डिस्प्ले करता है। पर उनके साथी को एक रिस्की काम लगता है और इसमें शामिल होने से इनकार करने लगता है। इसलिए केविन उसे हिप्नोटाइज करके उसी रहस्य में सबकॉन्शियस की दुनिया में प्रवेश करके उसी डरपोक के सोच को बदलकर उसे हाइस्ट के लिए मना लेता है। पर केविन का इस तरह फोकस और फ्रोजन रहना सिक्योरिटी को नजर आना उन्हें खतरे में डाल सकता है। इसलिए यहाँ टोनी का हुनर काम आएगा, जो अपने रहस्य में और अद्भुत सबकॉन्शियस दुनिया में प्रवेश करके कैमरा को वो कैसे रिमोटली कंट्रोल कर सकता है वो सभी को दर्शाता है, जिसके थ्रू वो सिक्योरिटी कैमरा को उनसे दूर रख सकेंगे। अब माइकल उन्हें परखने के लिए लियोन के कसीनो के एक टेबल पर आजमाता है, जहां केविन ने शूटर को हिप्नोटाइज किया होता है ताकि वो नोटिस ना कर सके कि एरिक ने कैसे डाइस के नंबर को स्वैप कर दिया। शुरुआत में सभी मिलजुल कर काम करते हैं, पर जब माइकल उन्हें उन पर छोड़ देता है कि कैसे वो उसके बिना प्लान को एग्जीक्यूट करेंगे, तो देखते ही देखते टीम पैनिक होने लगती है और बहुत सारे गड़बड़ करने लगते हैं। इतना कि अंत में सभी हाथापाई पर उतर आते हैं। माइकल तुरंत रियलाइज करता है कि वो ऐसे एक्चुअल हाइस्ट को एग्जीक्यूट नहीं कर सकता, इसलिए वो उन सभी से भी पावरफुल वेरोनिका को ट्रैक डाउन करता है, जिसमें किसी के भी मन की बात पढ़ने और हिप्नोटाइज करने की शक्ति होती है।
माइकल उसके पीछे हाथ धोकर पड़ जाता है। इतना कि अंत में वेरोनिका उसके लिए काम करने के लिए तैयार हो जाती है। आप सिर्फ 3 दिन बचे होते हैं और मूवी गॉर्डन की तरफ मुड़ जाती है, जो अपने एक साथी जिसमें भी हिप्नोटिज्म की शक्ति होती है उसकी मदद से प्रसिद्ध पेंटिंग चुराने आए होते हैं। हिप्नोटिस्ट गॉर्डन को उसी सबकॉन्शियस दुनिया में भेज देता है कुछ देर के लिए और वो तुरंत बेहोशी का नाटक करके वो अब दरअसल सबकॉन्शियस दुनिया में, जहां से वो किसी भी इंसान के एक रूम को एक्सेस कर सकते हैं, जहां से उन इंसान को मैनिपुलेट किया जा सकता है। इसीलिए अपने बेहोशी के स्टेट में वो पहले तो एक नजदीक स्थित पेंटर को कंट्रोल करते हैं, जो उनके कंट्रोल में अब वही पेंटिंग तेजी से बनाने लगता है जिसकी गॉर्डन चोरी करने आए थे, और फिर वो पेंटिंग के एक सिक्योरिटी गार्ड को कंट्रोल करते हैं जो ओरिजिनल पेंटिंग को उसी के बनाए पेंटिंग से स्वैप कर देता है। अब गॉर्डन के कंट्रोल से छूटने के बाद उन दोनों को भी कुछ याद नहीं रहता कि कुछ देर पहले उन्होंने क्या किया। और फिर गॉर्डन उस पेंटर से वही पेंटिंग कुछ ही पैसों में खरीदकर अपने मिशन में कामयाब हो जाते हैं। अब माइकल अपने सबसे बड़े हथियार वेरोनिका को अपने बाकी साथियों से मिलाता है और वेरोनिका भी अपनी शक्ति का प्रदर्शन करने के लिए अपने सबकॉन्शियसनेस की दुनिया में प्रवेश कर जाती है, जो देखने में बहुत ही अद्भुत और डरावना भी नजर आता है। वो सबसे पहले माइकल के कहने पर एरिक को हिप्नोटाइज करती है नजदीक का बेल बजाने के लिए, और एरिक ठीक वैसा ही करता है। फिर माइकल वेरोनिका को मन में ही इंस्ट्रक्ट करता है टोनी को करीब के सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को शॉर्ट सर्किट करने के लिए, जो वो वेरोनिका के कंट्रोल में वैसा ही करता है। आखिर में माइकल वेरोनिका को सभी के मन में भूकंप का डर बसाने को कहता है, जो करते ही अब सभी डर के मारे भाग पड़ते हैं और देखते ही देखते पूरा इलाका खाली हो जाता है। अब माइकल अपना डिटेल प्लान और उन्हें उनके रोल समझाता है कि सभी लग्जरी कसिनो जाएंगे और अलग अलग गैम्बलिंग करेंगे ताकि किसी को शक ना हो। टोनी सामान इधर उधर और सिक्योरिटी का काम संभालेगा। केविन एक शरीफ इंसान का एक्टिंग करेगा ताकि उस पर किसी का शक न जाए। एरिक एक बिगड़ा हुआ नवाब और वेरोनिका उसकी मंगेतर बनने का एक्टिंग करेगी। आप सिर्फ 2 दिन बचे, सभी अलग अलग कसिनो पहुंचते हैं और अपने अपने टेबल पर खेलने लगते हैं। वेरोनिका और माइकल दूसरे टेबल पर। वेरोनिका अपने सबकॉन्शियस दुनिया में प्रवेश करके अपने सारे साथियों को प्रॉपर इंस्ट्रक्शन देने लगती है। टोनी को कैमरा पर नजर बनाए रखने और उसे कंट्रोल करने और एरिस को उनके डाइस को बदलने का। सब सही जा रहा होता है और वेरोनिका और माइकल अपने टेबल पर जीतने लगते हैं, क्योंकि बाकी सभी को हारने के लिए कहा गया है ताकि किसी को भी शक ना हो कि वो सब मिले हुए हैं। पर एरिक और टोनी प्लान से हटने लगते हैं। टोनी मशीन को ट्वीक करके जीतने लगता है, वहीं एरिक भी और हार बर्दाश्त नहीं कर पाता, इसलिए अपने टेबल पर अपनी शक्तियों की मदद से सारे बेट्स जीतने लगता है। वेरोनिका के उन्हें रोकने पर भी वो पीछे नहीं हटते।
जिससे अंत में सिक्योरिटी को भनक लग जाती है और एरिक और टोनी पकड़े जाते हैं, पर वेरोनिका गार्ड्स को मैनिपुलेट करके दोनों को बचा लेती है। माइकल उन्हें फिर से समझाता है कि ऐसी गलती वो फिर से नहीं कर सकते हैं क्योंकि अगली बार वो उन्हें यहाँ से जिंदा नहीं जाने देंगे। अब आखिरी ट्राई में इस बार माइकल सारे पैसे लगा देता है और इस बार टीम वर्क में काम करने के कारण वो 5 मिलियन के बजाय 10 मिलियन जीत जाते हैं। इस खुशी में सभी अब पार्टी करते हैं, पर वेरोनिका को इन सब में दिलचस्पी नहीं होती, इसलिए माइकल उसे मनाने की कोशिश करता है, पर दोनों में बहस हो जाती है और गुस्से में माइकल उसे उसके हाल पर छोड़कर चला जाता है। फिर सीन एलेक्स और गॉर्डन की तरफ मुड़ जाती है, जहां गॉर्डन को एलेक्स से पता चलता है कि माइकल की यह पूरी टीम है जिनके पास भी अद्भुत शक्ति है। दोनों के बातों से अब क्लियर होता है कि गॉर्डन चाहता है कि माइकल उसके साथ काम करे, इसलिए उसने माइकल को उस दौरान फंसाया था ताकि वो मदद के लिए उनके पास आए। वहीं माइकल और उसके साथी मौज मस्ती के लिए निकले ही होते हैं कि विक्टर के लोग उन्हें चारों तरफ से घेर लेते हैं, पर माइकल विक्टर को उसके पैसे लौटाने के लिए तैयार होता है, पर विक्टर अब पैसों के पीछे नहीं होता क्योंकि उसे उसके अद्भुत साथी के बारे में पता चल गया होता है और उसे अब वो ही लोग चाहिए होते हैं क्योंकि वो सभी उन पैसों से कई कीमती है। इसके बाद विक्टर का निर्दय गार्ड माइकल को कोने में ले जाकर उसे वहीं ठोक देता है और उसके साथ ही ये देखकर सदमे में चले जाते हैं। पर हमें कुछ देर बाद पता चलता है कि माइकल अब भी जिंदा है और पिछली घटी घटना वो बस उसके पिता का ही किया करा था। माइकल को ये भी पता चल जाता है कि गॉर्डन ने ही एलेक्स के साथ मिलकर उसे पहली बार फंसाया था। दरअसल माइकल अपने पिता से नफरत करता है क्योंकि एक समय जब उसे उनकी बहुत जरूरत थी तो उन्होंने उसकी मदद नहीं की, इसीलिए तब से उसके पछतावे में वो चाहते हैं कि वो अपने पिता के साथ काम करे। यहाँ विक्टर जबरदस्ती उनकी शक्तियों का दुरुपयोग करता है अपने क्लाइंट्स को हराने के लिए ताकि वो ज्यादा पैसे ना जीत सके। पर तभी भेस बदलने में माहिर माइकल प्लम्बर के भेस में उन तक पहुंच जाता है और वो सभी भी माइकल को जिंदा देखकर खुश हो जाते हैं। माइकल उन्हें रेस्क्यू करने आया होता है और विक्टर को सबक सिखाने के लिए उसने ठान लिया होता है कि वो उसके वॉल्ट को भी लूट कर रहेगा। पर वहीं उसे एक बुरी खबर भी मिलती है कि विक्टोरिया उसके मरने के सदमे को नहीं सह सकी, इसलिए गम में अब वो अपने सबकॉन्शियस दुनिया में कैद रह गई है, इसीलिए उसका शरीर अब कोमा में चला गया है। पर माइकल उन सबको रेस्क्यू करने का तय करता है, इसलिए उसी रात प्लान के मुताबिक पहले तो सभी विक्टर के लिए काम करने से मना कर देते हैं, जिसके रिस्पॉन्स में विक्टर उन्हें बेसमेंट में कैद कर देता है। पर सिंस माइकल विक्टर के कसिनो के वीकनेस को अच्छे से जानता है, वो सिक्योरिटी पर्सनल बनकर उन्हें रेस्क्यू करने के लिए पहुंच जाता है। वो अब अपनी शक्तियों का प्रयोग करके गार्ड्स को हिप्नोटाइज करके आगे बढ़ते हैं, पर अब उन्हें लेजर्स पार करना होगा जिसे टच करने पर अलार्म ट्रिगर हो जाएगा। टोनी और एरिक उसे डिसेबल करने के लिए लग जाते हैं। वहीं माइकल वेरोनिका को बचाने के लिए निकल पड़ता है। माइकल वेरोनिका को एक रूम में ट्रैक डाउन कर लेता है और टीयर गैस ग्रेनेड की मदद से गार्ड्स को रास्ते से हटाकर उसे रेस्क्यू कर लेता है, जो अब भी कोमा के हालत में होती है। वहीं यहाँ सबकॉन्शियस दुनिया में प्रवेश करके टोनी उन लेजर्स को डीएक्टिवेट करने की कोशिश करता है, पर वो सभी लेजर्स को डीएक्टिवेट करने में सफल नहीं रहता, इसलिए एरिक को बचे हुए लेजर से बचते बचाते आगे बढ़ना पड़ता है। वो किसी तरह उनसे बचते हुए उसे पार करने में सफल हो जाता है। माइकल भी फिर वेरोनिका को लेकर वहां पहुंच जाता है, पर गार्ड्स को उनके एस्केप की खबर लग जाती है। इससे पहले कि वो उनके हाथ लगे, एरिक अपने टैलेंट की मदद से कसिनो के लॉकर को खोलने लगता है। काफी मेहनत के बाद वो उसे खोलने में सफल हो जाता है, पर अब वो सभी चूहों की तरह उसी लॉकर में कैद हो जाते हैं, क्योंकि बाहर कदम रखते ही वो विक्टर के लोगों के गोलियों से भून दिए जाएंगे। उन्हें अब वेरोनिका ही बचा सकती है और उसे सिर्फ माइकल ही उसे उसकी सबकॉन्शियस दुनिया से लेकर आ सकता है। इसलिए माइकल केविन से बहुत विनती करता है उसे वेरोनिका के सबकॉन्शियस की दुनिया में भेजने के लिए। केविन माइकल को वार्न करता है कि बिना ट्रेनिंग के वो वहां हमेशा के लिए फंस भी सकता है, पर माइकल ये जोखिम लेने के लिए तैयार होता है और केविन देखते ही देखते उसे सबकॉन्शियसनेस के अद्भुत दुनिया में भेजने लगता है। अब माइकल के वेरोनिका की दुनिया में प्रवेश करते ही उसे सबसे पहले वेरोनिका के मेमोरीज नजर आने लगते हैं। एक दरवाजा नजर आने पर वो इवेंचुअली उसकी सबकॉन्शियस रेल्म में प्रवेश कर जाता है, जहां उसे कई और भी दरवाजे नजर आते हैं और सामने अद्भुत दृश्य होता है और यहीं से मूवी की शुरुआत हुई थी। पर अब उसके पीछे एक विशाल बवंडर लग जाता है और वो जान बचाकर भागने लगता है। एक विशाल बर्फ का गोला उसकी चटनी बनाने ही वाला होता है कि भाग्य से सब कुछ वहीं फ्रीज हो जाता है। माइकल को समझ नहीं आता कि वो कैसे इस भूल भुलैया की दुनिया में वेरोनिका की खोज करे, इसलिए वो उसका ध्यान करने लगता है। फिर तभी जमीन में चीर पड़ने लगती है और इर्द गिर्द कई मीनार खड़े होने लगते हैं और देखते ही देखते उसके इर्द गिर्द की दुनिया एक शहर में तब्दील हो जाती है। माइकल अपनी खोज जारी रखता है और इवेंचुअली उसे ढूंढ ही निकालता है। वो वेरोनिका को अपने साथ चलने की विनती करता है, पर उसकी पुकार उस तक पहुंच नहीं पाती और ना ही वो उसे छू पाता है। वेरोनिका भी उसे देख या सुन नहीं पाती। माइकल अब खुद में छिपे शक्ति को जगाने की कोशिश करता है और जिसके कारण उसकी दुनिया एकदम डार्क वर्ल्ड में बदल जाती है। पर इस बार भाग्य से वेरोनिका उसे सुन पाती है और माइकल उसे अपने साथ चलने को कहता है। पर वेरोनिका ने हार मान ली थी क्योंकि उसके अनुसार रियलिटी वर्ल्ड में वैसे भी उसका कोई नहीं है। पर माइकल उसे आश्वासन देता है कि वो हमेशा उसका साथ देगा, इसलिए अंत में वो मान जाती है और इस तरह दोनों वहीं लौट जाते हैं जहां वो कई दरवाजे थे। वेरोनिका को एक दरवाजा सही लगता है, पर वहां से सिर्फ वेरोनिका गुजर सकती है, इसलिए उसे दिल पर पत्थर रखकर माइकल के जबरदस्ती पर उसे वहीं छोड़कर जाना पड़ता है। यहाँ रियलिटी वर्ल्ड में वेरोनिका को होश आ जाता है, पर अब माइकल का शरीर कोमा में फंसा होता है। फिर तभी माइकल को अपने पिता की बातें याद आती है जो उन्होंने एलेक्स से सीखी थी कि एक ऐसी दुनिया होती है सबकॉन्शियसनेस की जहां सारे दरवाजे होंगे और वहाँ हम जो चाहे अपने सोच से कर सकते हैं। बस हमें अपने सोच को फोकस करना होता है और उन्हीं दरवाजे में से एक सही चूज करना होता है जिसके लिए हमारे पास सिर्फ कुछ ही मिनट्स होते हैं, जिसकी थ्रू ही वापस लौटा जा सकता है। गॉर्डन बताती कि अब तुम्हारी मदद सिर्फ एलेक्स ही कर सकता है, इस बार वो तुम्हारे साथ होगा तुम्हारी मदद करने के लिए तुम्हारी ही दुनिया में। जिसके बाद उन्होंने माइकल को वही कंपास दिया था जिसकी मदद से वो बाहर निकल सकता है। अब माइकल को सारी बात समझ आ जाती है कि उसे क्या करना है। फिर तभी उसे एलेक्स भी नजर आते हैं जिसे माइकल के पिता ने ही भेजा था उसकी मदद करने के लिए। माइकल एलेक्स का पीछा करता है और एलेक्स माइकल को उसकी पुरानी यादों में ले जाता है जहां माइकल और उसके साथियों को वेक्टर के लोगों ने कैद किया था। एलेक्स से माइकल को समझ आता है कि इंसान अपने सोच से कुछ भी कंट्रोल कर सकता है, उसे बस सही जगह फोकस करना होगा। माइकल एलेक्स की बात समझ जाता है और फिर उसके फोकस करते ही वो झटके में रियलिटी वर्ल्ड में लौट आता है। उसे अब पता होता है कि उसे क्या करना है, इसलिए वो वॉल्ट को लूट कर टोनी को वॉल्ट ओपन करने को कहता है। पर हैरानी की बात ये कि विक्टर के लोग कहीं भी नजर नहीं आते। बाद में समझ आता है कि जब माइकल सबकॉन्शियस की दुनिया में था तब उसने विक्टर का रूम एक्सेस किया था, जहां उसे विक्टर की वीकनेस का पता चला और वहीं उसने उसके माइंड को ट्वीक कर दिया, ये बिलीव करने के लिए कि वो सभी कब का उसे लूट कर भाग निकले, जिसके पीछे उसने अपने सारे साथियों को लगा दिया और इस तरह माइकल और बाकी सभी आसानी से निकल आए। आखिर में वो एलेक्स से मिलते हैं, जिसे पैसे सौंपने के बाद एलेक्स उनके सामने एक नए असाइनमेंट का प्रस्ताव रखता है जहां उनकी शक्ति का सही उपयोग किया जा सकता है। और फिर मूवी किसी के हाथों से अग्नि की शक्ति निकलते हुए 3 महीने आगे मुड़ जाती है, जब माइकल अपने पिता के साथ काम करने लगता है और मूवी इसी हैप्पी एंडिंग के साथ समाप्त हो जाती है। आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।